Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे कक्षा पाँच की SST की किताब हमारी दुनिया का पाठ नंबर पाँच, जिसका नाम है महासागर। चलिए शुरू करते हैं इस पाठ को पढ़ना। सबसे पहले हम जानेंगे कि महासागर क्या होते हैं। महासागर पृथ्वी के सबसे बड़े जल भंडार हैं, यानी महासागरों में पृथ्वी का बहुत सारा पानी इकट्ठा हुआ पड़ा है। खारे पानी की ये फैलाव महाद्वीप के चारों ओर हैं और महासागर जो हैं वो बहुत बड़े बड़े पानी के भंडार हैं। इनका पानी खारा है जो कि महाद्वीपों के चारों ओर है। पृथ्वी का लगभग दो तिहाई भाग महासागरों से ढका है। यही कारण है कि अंतरिक्ष से हमारा ग्रह पृथ्वी नीली गेंद की तरह दिखाई देता है। जब हम अंतरिक्ष में जाते हैं और वहाँ से पृथ्वी को देखते हैं तो हमारी पृथ्वी नीली दिखाई देती है, क्योंकि पानी बहुत सारा है। महाद्वीप विशाल जल भंडार को प्रशांत, अटलांटिक, हिंद, दक्षिणी और आर्कटिक महासागरों में बांटते हैं। ये पांच महासागर वास्तव में एक ही जल समूह का विस्तार है। हमारे जो पांचों महासागर हैं पृथ्वी पर, ये सभी मिले हुए हैं, आपस में जुड़े हुए हैं। अब आते हैं महासागर और सागर पर। सागर या समुद्र महासागर के ही हिस्से होते हैं। सागर या समुद्र महासागर का वह पानी है जो महाद्वीपों के तटीय क्षेत्र को छूता है। महासागर का जो पानी किनारों पर होता है महाद्वीपों के, उसको सागर कहते हैं। उदाहरण के लिए हिंद महासागर का पानी जो भारत के पश्चिमी तट से मिलता है, अरब सागर कहलाता है। इसको हम इस नक्शे से समझते हैं। देखिए बच्चों, ये है भारत और यहाँ है ये हिंद महासागर। हिंद महासागर का जो ये पानी भारत के पश्चिमी तट को छूता है, इसको हम अरब सागर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। महासागर पृथ्वी के मौसम और जलवायु के निर्धारण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बच्चों, महासागर की वजह से हमारा मौसम भी प्रभावित होता है। जब सूर्य महासागर पर चमकता है तो लाखों लीटर जल वाष्पीकृत यानी भाप बनकर बादल बन जाते हैं और यह जल पृथ्वी पर वापस वर्षा या बर्फ के रूप में गिरता है। नदियां और जलधाराएं पानी को वापस सागर में ले जाती हैं और इसी तरह जल चक्र का निर्माण होता है। पानी भाप बनता है, बादल बनते हैं, फिर बारिश होती है, फिर यह पानी समुद्रों में जाता है, फिर वहाँ से फिर भाप बनता है, बादल बनते हैं, बारिश होती है और इस तरीके से यह चक्र चलता ही रहता है। महासागर जल में रहने वाले जीवों और वनस्पति का विशाल भंडार है। महासागर में बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं और महासागर के अंदर बहुत सारे पौधे भी होते हैं। इनका पृथ्वी के पर्यावरण पर बहुत असर पड़ता है। संसार के सबसे प्राचीन यानी सबसे पुराने, सबसे युवा, सबसे छोटे और सबसे बड़े जीव महासागर में रहते हैं। इनमें एक तरफ ब्लू व्हेल है जो संसार का सबसे बड़ा जीव है, तो दूसरी ओर प्लैंकटन जैसे सूक्ष्म या छोटे जीव हैं। सबसे बड़ा जीव जो व्हेल है उसकी लंबाई सत्तर से सौ फीट तक होती है।
छोटी छोटी वनस्पतियों ने अपना भोजन बनाते समय ऑक्सीजन छोड़ी और जो छोटे छोटे पौधे आदि होते हैं समुद्र के अंदर, वे भोजन बनाते समय ऑक्सीजन छोड़ देते हैं। इस ऑक्सीजन की वजह से हमारे ग्रह के पहले जीव पैदा हुए। आज ये वनस्पतियाँ पृथ्वी का आधा ऑक्सीजन बनाती हैं, यानी पृथ्वी की जो आधी ऑक्सीजन है वह यही वनस्पतियाँ बनाती हैं। आगे बढ़ते हैं, महासागरीय संसाधन। संसाधन उन चीज़ों को बोलते हैं जो हमारे किसी न किसी काम में आती हैं, जिसमें से पहला है पृथ्वी का नमक। नमक या लवण हमारे शरीर का ही एक भाग है, यहाँ तक कि हमारे आंसू भी नमकीन होते हैं। हमारे आंसुओं में भी नमक होता है। क्या तुम नमक के बिना भोजन के बारे में सोच सकते हो? नहीं, बिना नमक के तो हम खाना खा ही नहीं सकते। खारे पानी में लगभग तीन प्रतिशत सामान्य नमक होता है। जो समुद्रों का खारा पानी होता है उसमें लगभग तीन प्रतिशत सामान्य नमक होता है। अब यहाँ पर एक जानकारी दी गई है, क्या तुम जानते हो कि यदि सभी सागरों से सारा नमक निकाल लिया जाए और उसे धरती पर फैला दिया जाए तो लगभग एक सौ बावन मीटर मोटी नमक की परत बन जाएगी। अब सोचो कि समुद्रों में कितना सारा नमक है। यहाँ पर एक मज़े की बात दी गई है कि प्राचीन काल में रोम के सिपाहियों को वेतन यानी तनख्वाह में नमक दिया जाता था और तिब्बत में तो 700 साल पहले लोग नमक की थैलियों को मुद्रा के रूप में इस्तेमाल करते थे। तिब्बत के लोग 700 साल पहले नमक को रुपए पैसे के बदले इस्तेमाल करते थे। क्या तुम जानते हो कि महात्मा गांधी ने नमक को विरोध का प्रतीक बनाया था? जब अंग्रेज सरकार ने नमक पर कर यानी टैक्स लगाया तो गांधी जी ने उनका विरोध करते हुए गुजरात में डांडी तक यात्रा की। गांधी जी का कहना था कि ये नमक और समुद्र ये हमारे खुद के संसाधन हैं और इनको हम अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी विदेशी सरकार हमें इससे रोक नहीं सकती। और तब उन्होंने जब ये डांडी यात्रा की थी उसमें उन्होंने खुद ही नमक बना दिया था। यह भारत के स्वतंत्रता की लड़ाई का एक सुनहरा अध्याय है और हमारी आज़ादी की लड़ाई में यह बहुत ज़रूरी था। पेट्रोलियम। विश्व के पेट्रोलियम का पांचवा भाग समुद्र के नीचे बनाए कुओं से प्राप्त होता है। भारत का सबसे बड़ा तेल क्षेत्र जहां से पेट्रोलियम मिलता है वह अरब सागर में है। पेट्रोलियम आधुनिक समय में ऊर्जा व ईंधन का महत्वपूर्ण साधन है। पेट्रोलियम से ही हमें पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल ऐसे महत्वपूर्ण ईंधन मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, पोषण। पोषण हमारी पृथ्वी पर प्रथम जीव महासागर से आए। मछली जैसे व्हेल, झींगा और ऐसे अन्य सागरीय जीव पोषक भोजन के एक प्रमुख स्रोत हैं, यानी हमें यहाँ से भोजन भी मिलता है। महासागरों के बारे में यहाँ पर एक और बात की गई है, प्रदूषण और संरक्षण की।
नदियों से हमें पीने का पानी और भोजन मिलता है। उस पानी से खेतों की सिंचाई होती है। नदी में चलने वाली नावें यातायात का महत्वपूर्ण साधन है, क्योंकि उनसे हम एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँच सकते हैं। दिल्ली में यमुना नदी बहती है, लेकिन उसका काला बदबूदार झाग वाला पानी धीरे धीरे उन सभी जंतुओं को मार रहा है जो बहुत समय से उसमें रहते चले आ रहे हैं। और यमुना नदी का यह पानी गंदा होता है उसमें गंदगी डालने से। ऐसा इसलिए है कि क्योंकि हमारे घरों और कारखानों से कई जहरीले पदार्थ पानी में बहा दिए जाते हैं। घरों में साबुन का पानी, सफाई के रासायनिक पदार्थ यानी सफाई के लिए जो हम केमिकल इस्तेमाल करते हैं वो, कारखानों फैक्ट्रियों से निकला प्रदूषित पानी और सीवेज गटर का पानी नदी को प्रदूषित करते हैं। ये सब नदी को गंदा कर देते हैं। हमारे खेतों में कई सारे कीटनाशक रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल किए जाते हैं। खेतों में फसल को बचाने के लिए हम कुछ कीड़ों को मारने की दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। जब बारिश होती है तो ये जहरीले कीटनाशक पदार्थ नदियों में मिल जाते हैं। आखिर में जब ये नदियाँ सागर से जा मिलती हैं तो सागर भी प्रदूषित यानी गंदे हो जाते हैं। तेल उत्पादन करने वाले देश टैंकर नामक बड़े से जहाज से अन्य देशों को तेल भेजते हैं। जब किसी टैंकर की दुर्घटना या एक्सीडेंट हो जाता है तो तेल पानी के ऊपर फैल जाता है और महासागर को प्रदूषित यानी गंदा कर देता है। इस तेल के पानी पर तैरने के कारण समुद्री पक्षियों के पंख चिपक जाते हैं और वे उड़ नहीं पाते हैं। मछलियाँ तथा अन्य जीव दम घुटने के कारण मर जाते हैं। सागर और महासागर के प्रदूषण का असर उन लोगों पर भी पड़ता है जो इनसे दूर रहते हैं। आप पूछेंगे वह कैसे? इस सवाल का जवाब यह है कि महासागर में फैले तेल का बड़ा हिस्सा सूखकर हवा में उड़ जाता है। इससे तेल का विषैला या जहरीला भाग बादलों में प्रवेश करता है, क्योंकि भाप बनने के बाद ही तो बादल बनते हैं और दूर दूर तक पहुँच जाता है। जब वर्षा होती है तो प्रदूषण फैलता है। क्या आप जानते हैं कि पश्चिमी एशियाई देश इराक के जलते हुए तेल के कुओं का प्रदूषण हिमालय तक पहुँच गया है? बच्चों, आज के वीडियो में हम इतना ही पाठ पढ़ेंगे। आगे का पाठ हम अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें।